जय माता रानी दोस्तों, आप सभी को नवरात्रों की ढेरों शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मेरा एक एक जौ किस तरीके से अंकुरित हुआ है और ये मात्र थर्ड डे का, तीसरे दिन का ये दृश्य है और बहुत ही सुंदर से प्यारे से जो इस पे मिट्टी थी ना, उस मिट्टी को भी ऊपर उठा दिया है। तो इस तरीके के जो आप किस तरीके से उगा सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाली हूँ कि हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमारा एक एक जौ ज्वारा अंकुरित हो। और तो फ्रेंड्स, ज्वारे बोने को लेकर के कई सारे हमारे मन में प्रश्न होते हैं, जैसे कि क्या दोनों नवरात्रों में ज्वारे बोना आवश्यक होता है? देखिए, चैत्र मास में आवश्यक नहीं होता है, लेकिन शारदीय नवरात्रि में जौ विशेषकर बोए जाते हैं। और क्यों बोए जाते हैं, इसके पीछे क्या-क्या मान्यताएं होती हैं, इसका महत्व क्या होता है, वो भी जान लेते हैं। फ्रेंड्स, ज्वारे जो होते हैं, जौ जो होता है, उसे सृष्टि की सबसे पहली फसल माना गया है। जौ माता अन्नपूर्णा जी का प्रतीक माने जाते हैं। नवरात्र बहुत ही पवित्र समय होता है, ऐसे में जौ बोने से देवी दुर्गा, अन्नपूर्णा माँ और ब्रह्मा जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है, क्योंकि जौ को ब्रह्मा का स्वरूप भी माना जाता है। जैसे जैसे हमारे जौ बढ़ते हैं, वैसे ही वैसे हमारे घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ज्वारे उगाने की सही विधि बताऊंगी। आप देख सकते हैं मेरे ज्वारे चार पाँच दिन में ही कितने बड़े हो गए हैं कि इन्हें बांधना पड़ेगा। ज्वारे उगाने के लिए सबसे पहली जो बात है वो है हमें पात्र कैसा लेना है। तो मिट्टी का पात्र सबसे अच्छा रहता है। लोहे और प्लास्टिक को छोड़ करके आप कोई भी पात्र ले सकते हैं। मिट्टी के पात्र को आप इस तरीके से अच्छे से डेकोरेट कर लें और इसी के साथ में देखिए, आप चाहें तो जौ और गेहूं को मिक्स करके भी ले सकते हैं या फिर खाली जौ भी ले सकते हैं। और इन्हें आप चौबीस घंटे के करीब भिगो दें। जो भी ख़राब जौ होते हैं ना, ऊपर तैर जाते हैं, उन्हें आप निकाल दें। हमें रखे हुए या फिर घुने हुए गेहूं और जौ नहीं लेने हैं। पुराने रखे हुए ना लें, आप नए खरीद करके लेके आएँ। अब मिट्टी कैसी लेनी है, एक हिस्सा मिट्टी लेनी है, एक हिस्सा हमें खाद लेना है, एक हिस्सा रेत लेना है। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और इसके अंदर कोई भी कंकड़ पत्थर नहीं होना चाहिए। आप ध्यान से देख लें, नर्सरी से आप मिट्टी ला सकते हैं, पूजा सामग्री शॉप पर भी आजकल मिक्सचर ये मिलने लग गया है। और अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो वहां से भी आप मिट्टी मंगवा सकते हैं। मैं तो मंगवा करके बहुत सारी मिट्टी अलग से रखती ही रखती हूँ। और इसी के साथ में देखिए, सबसे पहले शुभता का जो प्रतीक माना जाता है स्वास्तिक, हम कुमकुम से स्वास्तिक बना लेंगे। जो हमने मिट्टी का पात्र लिया है उसकी तली में स्वास्तिक बनाने के बाद में हम इसे आधा मिट्टी से भर लेते हैं और इसमें सबसे पहले हल्दी, कुमकुम और अक्षत डाल देते हैं और इसमें माता रानी का हम आवाहन करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं। और साइड में हम इस तरीके से यहाँ पर जो मौली कलावा होता है वो बांध देते हैं। आधा मिट्टी से हम इसे भर देंगे। देखिए, किसी वर्ष क्या होता है, हमारे जो अच्छे से नहीं उगते हैं उनमें किसी तरह की खराबी आ जाती है, पीले पड़ जाते हैं, फंगस लग जाती है, तो इसे शुभ नहीं माना जाता है। तो इसलिए जब आप ज्वारे उगाएं तो आप तन मन से शुद्ध होने चाहिए। माता रानी के समर्पित होकर के आप ज्वारे बोएं और माता रानी से प्रार्थना करें कि जिस प्रकार से हमारी भक्ति बढ़ती जाए वैसे ही हमारे ज्वारे भी बढ़ते जाएं। साथ ही साथ में देखिए, यहाँ पर हमने तली में पानी नीचे तक पहुँच जाए इसलिए थोड़ा सा हमने इसमें पानी भी डाल दिया है। और इसके बाद में फिर से मिट्टी डाल करके हम इसके ऊपर अच्छे से जो हमने जौ और गेहूं को भिगोया है फैला देंगे। गेहूं जो होते हैं माता लक्ष्मी का स्वरूप माने जाते हैं, तो आप गेहूं भी मिक्स कर सकते हैं या फिर खाली जौ भी उगा सकते हैं। किसी के यहाँ पर दोनों मिक्स करके बोए जाते हैं, किसी के यहाँ पर खाली जौ उगाए जाते हैं। तो जैसे भी आपके यहाँ पर होता हो आप वैसे बो सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे जौ अच्छे से फैला देंगे घिनके से और उसके बाद में हम हल्की सी पतली सी लेयर मिट्टी की हम यहाँ पर बिछा देंगे और इन जौ इन जौ को हमें दबाना नहीं होता है, बहुत ही आराम से हल्के हाथ से हम यहाँ पर मिट्टी फैला देते हैं। देखिए अगर आप इसी के ऊपर कलश की स्थापना कर रहे हैं तो ये जो पात्र है आप थोड़ा सा बड़ा सा लें और आप अलग से कलश की स्थापना कर रहे हैं तो फिर तो आप कितने भी छोटे से छोटे या बड़े से बड़े में आप ज्वारे उगा सकते हैं। इसके बाद में हम हल्के हाथ से जल का छींटा दे देंगे और जल का छींटा ऐसे देंगे कि जो ज्वारे हैं वो अपनी जगह से ना हिलें। और घट स्थापना से पहले ज्वारे उगाए जाते हैं, यानी कि जिस दिन हम घट स्थापना करते हैं उस दिन पहले ये ज्वारे आप उगा करके जहाँ पर भी आपने माता रानी का दरबार सजाया हो वहाँ पर आप इन्हें रख दें। अब देखिए पानी हमें कैसे देना है। इसमें पानी देने के लिए आप इसमें ओवर वाटरिंग भी ना करें, सुबह शाम हल्के हल्के छींटे देते रहें। ये सूखना भी नहीं चाहिए और इसमें बहुत ज़्यादा कीचड़ भी ना बन जाए, नमी बनी रहे बस ज्वारे के अंदर। उसके बाद में हमने टीका लगा दिया है रोली से और माता रानी से हम प्रार्थना करेंगे कि माता रानी जल्दी से ये वाटिका उगे और इसमें आप विचरण करें। और इसके बाद में आप चाहें तो देखिए इसे इस तरीके की छलनी पर स्वास्तिक बना करके आप ढक भी सकते हैं, क्योंकि कहीं कहीं पर इसे ढका ज़रूर जाता है। तीसरे दिन इसे खोला जाता है और माना जाता है कि ये माता के प्रथम दर्शन होते हैं, तो आप इस छलनी से भी आप ढक सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे तीसरे दिन का रिजल्ट है, ज्वारे बहुत ही सुंदर उगे हैं, एक एक ज्वारा निकला है। तो यदि आप इस तरीके से ज्वारे बोते हैं तो माता रानी की कृपा से आपके ज्वारे भी बहुत अच्छे निकलेंगे। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल पे 100 प्लस वीडियोस नवरात्रि पूजन से संबंधित है, उन सभी की एक प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो उन वीडियोस को भी देख सकते हैं, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण नवरात्रि के प्रत्येक टॉपिक पर वो वीडियोस बनाई गई हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी उनमें दी गई है, तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा अवश्य लगाएँ। जय माता दी।